Hello students, welcome back to our youtube channel NB creator. तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे msc 3rd sem के टॉप टेन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में है, जो कि आपका पे-, मैथमेटिक्स का पेपर नेम है Integral transform, ठीक है ना। इनके हम हर यूनिट में से आपको लॉन्ग आंसर के रूप में दो क्वेश्चन बता देते हैं। अगर आप ज़्यादा नहीं पढ़ पा रहे हो तो बस इन जो क्वेश्चन हम बता रहे हैं इनको आप पढ़कर जाइएगा, पेपर में ज़रूर पूछने की इसकी संभावना है। अगर आप इन क्वेश्चन के आंसर चाहते हो तो आप हमें दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी आपको डिटेल मिल जाएगी, तो आप वहां से हम आपसे पीडीएफ नोट्स आप परचेज कर सकते हो। ओके, तो जिन क्वेश्चन को हम ज़्यादा अच्छे तरीके से बताएंगे उन क्वेश्चन पर ज़्यादा ध्यान देना है, और एक क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा बार आपके एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए हम इन क्वेश्चन को आपको लेकर आए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। वीडियो शुरुआत करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी एग्जाम में हेल्प हो, ठीक है ना। देखिए ये भी मैथमेटिकली सब्जेक्ट है और इसमें ज़्यादातर, अ, फॉर्मूले आपको याद करना है, तभी आप क्या है देखो एग्जैक्ट नहीं, हम देखो जो मैथमेटिकली होते हैं हम उसको एग्जैक्ट नहीं बोलते हैं कि यही क्वेश्चन आ जाए, थ्योरम एग्जैक्ट आ सकती है, ठीक है ना। बट मैथमेटिकली क्वेश्चन की आपको फॉर्मूले खुद याद करना होते हैं और, और आपको सॉल्यूशन उसी तरीके से करना होता है। बस कायदा सीख लीजिएगा, जिसकी हमने सारी वीडियो प्लेलिस्ट में डाली हुई है। तो चलिए यूनिट फर्स्ट में से बात करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है find the Laplace transform of sine under root T. काफ़ी ज़्यादा बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है, इसकी सीरीज होती है और इसको सॉल्यूशन करना पड़ता है, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है। सेकंड क्वेश्चन है evaluate inverse Laplace transform two P square minus six P plus five upon P Q minus six P square plus eleven P minus six. अब देखिए यहाँ पर एस स्क्वायर भी लिखा रहे या पी की जगह एस वेरिएबल लिखा रहे तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म में एस या पी किसी एक वेरिएबल का आप चुनाव कर सकते हो, ठीक है ना। अगर एग्जाम में पी की जगह एस आ जाए तो वही फॉर्मूले उसी तरीके से आपको सॉल्यूशन करना है जिस तरीके से हमने करवाए हुए हैं। थर्ड है वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर सीख कर जाइएगा एग्जाम में, state and prove convolution theorem. इसके ऊपर एक दो सवाल भी आते हैं कॉन्वॉल्यूशन टाइप के, ठीक है ना। फिर है अगला D square plus D, of Y, यानी अगर इसको खोलते हैं तो D square Y upon D X square plus D Y upon D X equal to T square plus two T, जहां पर Y of zero equal to four दिया गया और Y dash of zero equal to minus two दिया गया। इस तरीके से हमने सवाल कराए हैं आपको।
वीडियो में देख सकते हो, ठीक है, क्योंकि एक, एक सवाल जरूर पूछ लिया जाता है। अगला है solve the inertial value problem of using Laplace transform d square y upon d x square plus two d y upon d x plus five y equal to e to the power minus e x sine x, ठीक है ना, इसको आपको सॉल्व करना है। अब बात करते हैं सेकंड यूनिट में। सेकंड यूनिट में बात कर लेते हैं तो देखते हैं सेकंड यूनिट में, जिसमें, अ, उसी तरीके से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिन पर हमने हाईलाइट किया है, उनको तो ज़्यादा तरीके से आपको सीख कर जाना ही है। Integral, uh, zero to one f of u upon under root t minus u d u equal to one plus t plus t square, इसको हमें प्रूव करना है, ठीक है ना। इसको सो that, अ, यहाँ पर हमने सो इट लिखा है, सो that यानी इसको हमें प्रूव करना है, इसको लेकर चल रहा है, हमें ये दिखाना है। सेम इसी तरीके से सेकंड वाला इसका क-, अ, सवाल है, इसको लेकर चल रहा है, हमें ये प्रूव करना है। फिर थर्ड क्वेश्चन है, ठीक है ना, इसमें हमें सॉल्यूशन करना है और हमें यहाँ पर वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। तो इस थे आपके। अब जब बात करते हैं, अब आएँगे आपके बाउंड्री प्रॉब्लम्स के बारे में, ठीक है। तो कुछ आप सवाल और भी तरीके से पूछे जा सकते हैं, तो आप उनको भी ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई कीजिएगा। और इस पेपर में ज़्यादा से कई स्टूडेंट फेल होने की संभावना रहती है, तो इस पेपर को अच्छे तरीके से आप करिएगा और इन क्वेश्चन को ज़्यादातर सीखने की कोशिश कीजिएगा। आप चलिए बाउंड्री प्रॉब्लम्स के बारे में हम आपको कुछ क्वेश्चन बता देते हैं जो जिनकी आने की पूर्ण संभावना है। अब यूनिट थर्ड में देखिए सवाल है, a rectangular plate with the isolated surface is 10 centimetre wide, इसकी चौड़ाई है, and so long compare to its width that it may be considered infinite in length without introducing an applicable error. If the temperature along the short edge y equal to 0 given by दी गई हैं दो, y x 0 equal to twenty x और y, uh, sorry u of x comma 0 equal to twenty x, जिसमें जो हमारी x की वैल्यू है 0 से कम है और 5 से, अ, 0 और 5 के बीच में है, ठीक है ना। इसमें हमारी जब इसको लेते हैं तो इसमें 5 और 10 के बीच में हमारी x की वैल्यू है, ठीक है। While the two long edges x equal to 0 and x equal to 10 as well as other short edges are kept in 0 degree Celsius, find the temperature of the point XY plate. XY plate पर temperature पर हमें इसका temperature find करना है। तो देखिए इस तरीके सवाल हमने करवाए भी हैं और हमने एक आध एक दो वीडियो भी बनाई है इसके ऊपर इक्वेशन के बारे में, बाउंड्री प्रॉब्लम्स को किस तरीके से। देखिए आपको अगर इस बाउंड्री प्रॉब्लम से आपको तीन कंडीशन तो आनी ही चाहिए, लाप्लास ट्रांसफॉर्म अच्छे से आना चाहिए, इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म अच्छे से आना चाहिए और बाउंड्री कंडीशन को अप्लाई करना भी आपको अच्छे तरीके से आना चाहिए, तभी आप इन सवालों को अच्छे तरीके से कर पाओगे। एक दो बार आप प्रैक्टिस कर लोगे तो आसानी से आपको सवाल ये बनने लगेंगे। ये ये भी क्या बारे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है और एग्जामिनेशन में काफ़ी ज़्यादा बार पूछा जाता है। ठीक है, square plate has its face and its edge x equal to 0 and x equal to pi are kept at temperature 0 and f of x respectively. Derive the formula for its steady temperature. ये दिया गया है, इसके लिए हमें फॉर्मूला फाइंड करना है जहाँ पर ये दिया गया है। एक सवाल एक और है, find out the solution of del square u upon del t square equal to c square del u square del square u upon del x square by the method of the solution और सेपरेशन ऑफ वेरिएबल। ठीक है ना, तो ये आपके यूनिट थर्ड में से थे। यूनिट फोर्थ में अब चलते हैं, कुछ कौन सी आपके क्वेश्चन को तैयार करना है। ये आपके यूनिट फोर में से एक क्वेश्चन दोनों में से एक पक्का आता ही है हमेशा, बीम इक्वेशन वाला, चाहे वो एमसीबीयू छतरपुर वाले स्टूडेंट हो, चाहे बुंदेलखंड सॉरी बरतुल्लाई यूनिवर्सिटी भोपाल वाले स्टूडेंट हो, ठीक है, बीयू भोपाल वाले। बीम वाला सवाल एक पक्का आता है, इन दोनों में से कोई भी एक पूछ लिया पूछ लिया जाएगा। A beam which is clamped at its end x equal to zero x equal to one carries a uniform lead W naught per unit length so that the deflection at any point. हमें ये शो करके दिखाना है। Y इसको y of x W naught x square L minus x का whole square upon twenty four E L. ठीक है, इसी तरीके से ए वाला भी बीम वाला है, तो इसकी कंडीशन को कैसे अप्लाई करना है, इसकी भी, इसके ऊपर भी मैंने अलग से एक वीडियो बनाई है। ठीक है ना, तो आप वीडियो इसके सॉल्यूशन का देख लीजिएगा, क्योंकि ये सवाल आता ही है, पक्का आता है और काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। सेम देखिए, इसमें हमें डिफ्लेक्शन एट एनी पॉइंट का हमें फाइंड करना है और हमने इसका आंसर लिख दिया है, ये वाला आंसर इसमें आएगा। ठीक है ना, तो इस सवाल को सॉल्व कीजिएगा तो ये वाला सवाल का आंसर आपको मिलेगा। अब बात करते हैं यूनिट फाइव में से आपको ये दो क्वेश्चन में से या तो दो ही क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं या ये क्वेश्चन तो आता ही है, तो आप इन दो में से क्वेश्चन को तैयार करके जाइएगा। सेमी इनफाइनाइट वाला, ये फिर से x equal to slab of material वाला, तो पहले इस क्वेश्चन को लिख लीजिएगा आराम से, क्योंकि ए आर एफ सी वाला एक सवाल पूछा ही जाता है, तो यूनिट फाइव में से आप कर लीजिएगा। और शॉर्ट टाइप क्वेश्चन के बारे में आपको हमने पहले ही एक लेंदी वीडियो बनाई थी आज से छः सात महीने, आप देखिएगा प्लेलिस्ट में MSc 3rd sem important question, तो वहाँ पर हम शॉर्ट टाइप क्वेश्चन के बारे में भी अलग से और लॉन्ग टाइप क्वेश्चन के बारे में भी अलग से हमने वीडियो बनाई थी। देखो क्या है, क्या है कि एग्ज़ाम आपका नज़दीक है और ट्वेंटी नाइन अभी दिसंबर को बी भोपाल वालों का है और सत्रह जनवरी को छतरपुर वाले बच्चों का स्टूडेंट है एग्जामिनेशन है, इसलिए हमने ज़्यादा क्वेश्चन इसमें नहीं लिखे हैं। और जिनको ज़्यादा क्वेश्चन पढ़ना है और तो आप वो वाली वीडियो देख लीजिएगा, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट चेक करके वीडियो देख सकते हो, ठीक है ना। आपकी प्लेलिस्ट बनी होगी MSc 3rd sem important question, तो आपको मिल जाएगी Integral transform. तो वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो आपके लिए हेल्प रही हो तो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि इससे ऐसे ही आपको मज़ेदार वीडियो और आपकी जो एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती हैं आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए इजाज़त दीजिए, आप अपना ध्यान रखिए और पढ़ाई करते रहिए। Best of luck of your exam. धन्यवाद।